नमस्कार, YouTube channel ANUNIVERSE double two में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे WORKING OF HYDRAULIC RAM के बारे में। तो सबसे पहले जान लेते हैं HYDRAULIC RAM की इन्वेंशन किसने की थी। दुनिया में सबसे पहले सेल्फ एक्टिंग रैम पंप को फ्रांस के जोसेफ मिशेल मोंटगोल्फियर ने वर्ष सत्रह सौ छियानवे में इन्वेंट किया था, जिन्हें हॉट एयर बैलून के को इन्वेंटर के रूप में जाना जाता है। और वर्ष सत्रह सौ सतानवे में उनके ही एक मित्र मैथ्यू बोल्टन ने उन्हीं के बिहाफ पर ब्रिटिश पेटेंट प्राप्त किया। और जोसेफ मिशेल के बेटे ने वर्ष अठारह सौ सोलह में रैम पंप के मॉडिफाइड वर्जन के लिए ब्रिटिश पेटेंट प्राप्त किया। अब बात करते हैं HYDRAULIC RAM क्या है और किस प्रिंसिपल पर यह काम करती है। HYDRAULIC RAM एक ऐसा डिवाइस है जिसमें स्मॉल क्वांटिटी ऑफ वाटर को हम पंप करते हैं हाई लेवल तक, जहां पर हमें large quantity of water available है लो हेड पर। मतलब कि जब हमें लो हेड पर बहुत ज़्यादा अमाउंट में वाटर अवेलेबल है तो उसके स्मॉल क्वांटिटी ऑफ वाटर को हम हाई लेवल पर पंप कर सकते हैं HYDRAULIC RAM की मदद से। और यह वाटर हैमर प्रिंसिपल पे काम करता है, यह इसका प्रिंसिपल है। वाटर हैमरिंग में क्या होता है, जब हम बहते हुए या फ्लोइंग लिक्विड को सडनली रोक देते हैं तो उससे क्या होता है कि जो लिक्विड मास में चेंज इन मोमेंटम आता है, जिसकी वजह से सडन राइज होता है प्रेशर में, और इस प्रेशर राइज का यूटिलाइज करके हम लिक्विड के कुछ पोर्शन को हाई हेड तक या हाई लेवल तक रेज कर सकते हैं। तो इसी प्रिंसिपल पर HYDRAULIC RAM काम करती है। तो अब बात करते हैं इसके कंपोनेंट्स क्या-क्या हैं। सप्लाई टैंक, और यह चैम्बर वाल्व बॉक्स है जिसको सप्लाई पाइप के माध्यम से जोड़ा जाता है, और सप्लाई पाइप में चैम्बर वाल्व बॉक्स की तरफ एक सप्लाई वाल्व भी लगा होता है। और यहाँ पर डिलीवरी टैंक है और यह एयर वेसल है जिनको डिलीवरी पाइप के माध्यम से कनेक्ट किया जाता है। चैम्बर वाल्व बॉक्स में दो वाल्व लगे होते हैं, वाल्व वी वन जिसे वेस्ट वाल्व कहते हैं और वाल्व वी टू जिसे डिलीवरी वाल्व कहते हैं। वी वन और वी टू दोनों नॉन रिटर्न वाल्व होते हैं, मतलब कि लिक्विड सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फ्लो कर सकता है। तो अब जान लेते हैं HYDRAULIC RAM में वर्किंग किस प्रकार से होती है।
सबसे पहले सप्लाई टैंक में जो लिक्विड होता है उसको सप्लाई पाइप के एक सिरे पर लगे सप्लाई वाल्व को जब ओपन करते हैं तो सप्लाई टैंक से जब पानी फ्लो करता है तो वह चैम्बर वाल्व बॉक्स में एंटर करेगा और धीरे-धीरे यहाँ पर जो वाटर लेवल है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। और यहाँ पर दो वाल्व हमें नज़र आ रहे हैं, वेस्ट वाल्व और वाल्व we to delivery valve. जैसे ही चैम्बर वाल्व बॉक्स में पानी का लेवल बढ़ने लगता है तो उसके रिस्पेक्ट में waste valve V one upward direction में मूव करने लगता है और एक समय ऐसा आता है जब पानी से चैम्बर भर जाता है और जो वेस्ट वाल्व है वह बंद हो जाता है। और जैसे ही सडनली वेस्ट वाल्व बंद होता है चैम्बर में हाई प्रेशर क्रिएट होता है और इस हाई प्रेशर की वजह से जो डिलीवरी वाल्व we to है वह लिफ्ट होने लगता है और पानी धीरे-धीरे एयर वेसल में एंटर करने लगता है, जिससे एयर वेसल में मौजूद एयर कंप्रेस होने लगती है और जो कंप्रेस्ड एयर है एयर वेसल में मौजूद पानी पर फोर्स एग्जर्ट करती है, जिससे पानी डिलीवरी पाइप में जाने लगता है और पानी की स्मॉल क्वांटिटी को ज़्यादा ऊंचाई तक भेजना संभव हो जाता है। और जैसे ही पानी का मोमेंटम टूट जाता है तो वाल्व बॉक्स में डिलीवरी वाल्व we to बंद हो जाता है और वाल्व we one खुल जाता है। और इसमें क्या होता है, जो प्रेशर होता है वाल्व बॉक्स में वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम होता है और इस प्रोसेस को फिर से दोहराया जाता है, मतलब कि साइकिल को रिपीट किया जाता है फिर से पानी को रेज करने के लिए। और इसमें जो एयर वेसल का प्रयोग करते हैं उसके प्रयोग करने का मुख्य पर्पज यह है कि जो डिलीवरी पाइप में जो वाटर हैमरिंग होती है उसको होने से बचाना और पानी के फ्लो रेट में होने वाली फ्लक्चुएशन को कम करना। HYDRAULIC RAM की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं भी हैं और वो इस प्रकार हैं। जैसा कि हमने डायग्राम में देखा, HYDRAULIC RAM की जो वर्किंग है वह पूरी तरह से ऑटोमेटिकली होती है। इसमें बहुत कम मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है। HYDRAULIC RAM में कोई मूविंग पार्ट का प्रयोग नहीं होता, जिससे लगातार ऑयलिंग भी नहीं करनी पड़ती है। और इसकी खास बात यह है कि जो रनिंग कॉस्ट है वह भी नेग्लिजिबल है। HYDRAULIC RAM में पानी को पंप करने के लिए किसी प्रकार से एक्सटर्नल एनर्जी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है।
HYDRAULIC RAM के माध्यम से नदियों के पानी को खेती के कार्य के लिए प्रयोग में करने में काफ़ी यह मददगार भी है और इसका प्रयोग रिमोट रीजन में किया जाता है जहां हाई हेड पर पानी को पंप करना अवेलेबल नहीं होता किसी सोर्स के माध्यम से। लेकिन जिन रिमोट रीजन्स में बिजली पहुंच गई है और वहां पंप को ड्राइव करना संभव हो गया है तो कह सकते हैं उन क्षेत्रों में HYDRAULIC RAM पूरी तरह से ऑब्सोलीट हो गई है। तो दोस्तों, आज हमने जाना HYDRAULIC RAM में क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं और यह कैसे काम करती है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।